आचार्य जी प्रणाम। शिविर करने से काफ़ी कुछ समझ आने लगा है। जैसे कल के सत्संग से यह बात समझ में आई कि अब उपनिषद का पाठ करना है। यह मैंने अभी तक नहीं किया था। आचार्य जी, इस सीख के अलावा कुछ और जो आप मुझे बताना चाहेंगे जो मैं शिविर से लेकर जा सकूँ।
थोड़ी थोड़ी देर में जांचते रहिएगा कि जैसे यहाँ हैं वैसे ही बचे हैं या नहीं बचे हैं। हम्म? आपको सीख की नहीं, स्थिरता की ज़रूरत है। सीख तो खूब दे दी, उन सीखों पर स्थिर रह पाएं, अब ये चाहिए। और ज़्यादा सीख मत मांगिए, बल्कि इतनी जो बातें सुनी हैं उनमें से किन्हीं एक दो बातों पर भी अगर अडिग रह गए तो बस हो गया। वो अडिगता चाहिए, अटल अकंप, वहीं पे हम हारेंगे। हमारी हार इसलिए नहीं होनी है कि हम नासमझ हैं या शिविर में हमें बातें समझ में नहीं आई। हम हारेंगे क्योंकि जो हम समझते भी हैं, जानते भी हैं, हम उससे बेईमानी कर जाएंगे, हम डिग जाएंगे। अज्ञान का इलाज हो सकता है, बेईमानी का क्या इलाज है? बेईमानी तो एक फैसला है ना, एक तरफ ईमान है और एक तरफ बेईमानी। धर्म और अधर्म में किसको चुनना है, ये तो सदा एक फैसला होता है। बार बार जांचते रहिए वो फैसला सही हो रहा है या नहीं हो रहा है। बार बार सही फैसला करने का लाभ ये होता है कि धीरे धीरे वो जो गलत फैसला करता था वो कमज़ोर हो करके सो जाता है, वो हताश हो जाता है। वो कहता है मेरे पक्ष का फैसला तो कभी होता ही नहीं, मैं गलत काम करने की बार बार अपील करता हूँ, अर्जी देता हूँ, पर गलत काम के पक्ष में कभी निर्णय अब होता ही नहीं। तो वो बेचारा उदास हो जाता है, निराश हो जाता है, वो फिर सो जाता है, मर नहीं जाता।
सो भर जाता है। वो सो जाए इतनी ही बहुत बड़ी गनीमत है, उसको मारना तो बहुत दूर की कौड़ी है, उसको सुलाइए। बार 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 प्रतिपल जीवन में सही निर्णय लेने का अभ्यास करिए, ताकि गलत निर्णयों का जो पैरोकार है, गलत निर्णयों का जो वकील खड़ा हुआ है भीतर, जो बार बार कुतर्क देता है, नहीं ऐसे करो नहीं वैसे करो, वो फिर उदास हताश होकर के सोने चला जाए। जब सोने चला जाए तो प्रार्थना करते रहिए कि अब ये सोता ही रहे, हम जगे रहें और ये सोता रहे। हम्म? तो ये जांचिएगा, दिन में जितनी बार हो सके उतनी बार अपने आप से पूछिएगा। हम्म?